FM mode. AUX mode. Bluetooth mode.
Hello दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, यहाँ पे आप 2.1 का क्लास डी Amplifier देख सकते हैं। इस Amplifier के ऊपर मेरे चैनल पे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि इस Amplifier में हम ऑडियो पैनल किस प्रकार से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इनबिल्ड ऑलरेडी यहाँ पे ब्लूटूथ मिलता है और ऑक्स इनपुट का ये दो ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। लेकिन बहुत लोग ये चाहते हैं कि मैं इसके साथ अलग से एक Audio Module लगाऊं तो किस प्रकार से हम लगा सकते हैं। तो आइए हम इसको किस प्रकार से लगाते हैं वो आपको दिखाते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो आइए हम यहाँ पे इसका कनेक्शन स्टार्ट करते हैं। तो इसका कनेक्शन करने के लिए दोस्तों यहाँ पे हमें इस प्रकार के एक कनेक्टर लेना पड़ेगा जिससे हम इसमें पावर सप्लाई दे सकते हैं। और उसके बाद आपको ये 3.5 mm का जैक लेना है जिससे हम इसमें ऑडियो इनपुट दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि इसमें ऑलरेडी एक अठहत्तर जीरो पाँच लगा होता है जिससे पाँच वोल्ट रेगुलेट होकर यहाँ पे इस ब्लूटूथ को मिलता है। तो पाँच वोल्ट यहाँ से हम ले लेंगे, ये अठहत्तर जीरो पाँच एस एम डी टाइप में आते हैं। तो इसका सेम फंक्शन होता है जिस प्रकार से बड़े वाले अठहत्तर जीरो पाँच होता है। इसमें आपको पहला वाला पिन इनपुट हो जाता है जिसमें आप सात वोल्ट से लेकर पच्चीस वोल्ट तक इसमें इनपुट दे सकते हो। बीच वाला ग्राउंड हो जाता है, उसका तीसरा नंबर पिन ये वाला जो आप देख रहे हैं ये पाँच वोल्ट आउटपुट हो जाता है। तो यहाँ से पाँच वोल्ट प्लस मिल जाएगा और इसके ये जो टॉप साइड में आप हीटसिंक देख सकते हो ये माइनस हो जाएगा। तो इसका कनेक्शन हम यहाँ पर कर देंगे। तो ये जो कनेक्टर है इसमें कि रेड कलर का वायर होता है और एक ब्लैक कलर का होता है। जो रेड कलर होता है वो प्लस होता है और जो ब्लैक होता है वो माइनस होता है। तो रेड वाले को इस अठहत्तर जीरो पाँच के तीसरे नंबर पिन पे हमें कनेक्शन कर देना है। यहाँ पे मैं कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस अठहत्तर जीरो पाँच के तीन नंबर पिन पे मैंने प्लस वाला वायर को लगा दिया है और इसके टॉप वाले बॉडी पे मैंने ये माइनस वाला लगा दिया है। तो यहाँ से पाँच वोल्ट आउटपुट हो जाएगा जिससे हम इसमें पावर सप्लाई दे सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि इस प्रकार के आपको पिन लेना है, 3.5 mm जैक लेना है। तो ऑडियो इनपुट आप यहाँ से भी दे सकते हो और यहाँ पे आप जो इसका सॉकेट देख सकते हो उससे भी दे सकते हो। तो यहाँ मैं इसी से दे दूंगा। तो यहाँ पे इस प्रकार से लगाने से यहाँ पे हमारा तीन वायर निकलता है। ये ब्लू वाला ग्राउंड है, रेड और ग्रीन ये लेफ्ट और राइट है। तो इसको हम यहाँ पे कनेक्शन कर देंगे जहाँ पे इसका आउटपुट होता है इस ऑडियो पैनल का। तो आइए हम यहाँ पे इसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लेफ्ट राइट और ग्राउंड को मैंने यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है और ये वाला पिन इसमें मैंने लगा दिया है। आप चाहे तो डायरेक्ट तीन यहाँ से वायर लेकर यहाँ पे डायरेक्ट आप दे सकते हो, तो बीच वाला ग्राउंड होगा और बाकी दोनों बगल वाला लेफ़्ट और राइट होगा। तो इसी प्रकार से इसका कनेक्शन होता है तो मैं यहाँ पे इसको लगा दूँगा। उसके बाद यहाँ पे जो पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए मैंने निकाला था, उसको मैं यहाँ पे लगा दूँगा। तो इस प्रकार से इसका कनेक्शन होता है और यहाँ पे इस प्रकार से कनेक्शन करने के बाद दोस्तों अगर इसमें थोड़ा हमिंग या नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है कि यहाँ से ये ग्राउंड वाला वायर को उठाकर इस मेन कैपेसिटर के ग्राउंड वाले पे लगा देना है। इससे भी अगर हमिंग नहीं हट रहा है तो यहाँ पे जो ऑक्स के थ्रू जो बीच वाला वायर कनेक्ट किया है, जो कि ग्राउंड से कनेक्टेड है, उसको आपको रिमूव करके देखना है। यहाँ से हमिंग हमारा रिमूव होता है कि नहीं होता है। तो आइए हम इसको थोड़ा टेस्ट करके आपको दिखा देते हैं कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पर मैंने स्पीकर का कनेक्शन और पावर सप्लाई का कनेक्शन कर दिया है। मैंने एक ही स्पीकर का कनेक्शन किया है ताकि मैं आपको सिर्फ़ चेक करके दिखा देता हूँ। तो आइए हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं। यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और देखिए ये अभी ब्लूटूथ पे है और ये मेरे मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है। और देखिए यहाँ पे ये एफएम चालू है, लेकिन ये अभी एफएम इसमें चल नहीं रहा है क्योंकि अभी ब्लूटूथ मोड पे है। और जैसे हम इसको ऑक्स मोड पे डालेंगे
Line in.
तभी ये काम करेगा। ऐसा नहीं है कि ये ब्लूटूथ मोड पे रहेगा और यहाँ पे मैंने इनपुट दे दिया है तो ये दोनों काम करेगा। तो देखिए ये अभी एफएम चल रहा है। मैं आपको यहाँ पे सॉन्ग को थोड़ा प्ले करके दिखा देता हूँ।
Play by USB drive. FM mode. AUX mode. Bluetooth mode. Play by USB drive.
तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैंने किस प्रकार से इस Amplifier पे मैंने इस ऑडियो पैनल का कनेक्शन करके आपको दिखाया है। अगर आपके पास ऐसा Amplifier है या क्लास डी का कोई और Amplifier जिसमें इनबिल्ड ब्लूटूथ है और उसमें ऑडियो पैनल लगाना चाहते हैं तो आप इस प्रकार से लगा सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।